है लो अब्रिवान के में वह सारे मैं तड़ा स्वाबत कर दीयां अपना तड़ा अपने चैनल ते केरिंग मॉंबा एच के आज में ता डिनाल एक काड परे डिसकेशन करन जा रही हैं जिस बच्चे दे टीका करन बरे सारी जान करी दित्ती कि ये बच्चे दी मा अते सुरक्षे काड इस इलावा कुछ इंपटेंट जो बहुत इंपटेंट नारा एक जो पच्चे दे टीका करन लाग लगाया जान्दा ये पोलना जाना दीका करन करवाना सब तो पहला इसे कुछ रूल्स बारे दस्या गया है कि केड़े रूल्स किद्धा इंप्लिमेंटन देन सब तो पहले हैं जन्दनी स्रख्या जोजना लाब बातरी मावानू एस जोजना अधीन सरकारी सेट केंदर ते मानता प्रापत ने जी अस्पतार विच जनेपा क्रॉन विच वित्ती साहिता देती जन्दीं तो जी जो फसिलिटी है गी है एस कामने लग के होई है कि प्रदान मत्री मात्री वंदना जोजना अधीन मेलन वाले लाब पहले जीवत शिशु दे जन्म ते पहली किस्ट मिल दिया आंगल माड़ी केंदर से संस्था ते घर्बतारंदी जल्द नाम रजिस्ट्र करॉन ते दुज्जी किस्ट मिल दिये पर सूती तो प प्रदान मंत्री शुरख्यत मात्रतव अबयान इस अबयान तयात कि उन्द है कि आपनी गर्पवस्ता दिजी जा तिजी तिमाही दे दोरान मीने दी नौ तरीक नो पर सूती तो पहला कट्टो कट एक वार डक्टर नो ज़रूर दिखाया जा सकता है लाब उठाया जा सकता जननी शिश्यू सरख्या जोजना तैथ अदीन मिलनवाले लाब गर्पवती औरता दिली मुफ्त परसूती मुफ्त सेजेरियन अप्रेशन सेजेरियन अप्रेशन प्राइबेट हॉस्पितल रिच उच्छे बहुत मेंगें देन पर सरकारी हॉस्पितला में चे प्री हैन आवा केडियां खून पशाब दे जाँच सोनोग्राफियाद होर केडि सूल्त देती जान दिया सरकार बोलन मुफ्त खाना संसथा विच परती ओन दरान तैन दिना तक नार्मल जलेपाते साथ दिना तक सेजेरियन अप्रेशन मेंच मुफ्त खाना मिलता है मुफ्त खून अगर खून दी लोड़ पविता होई सूलत बिल्कुल फ्री है हर तरह दी फीस तो शोट कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं लाग दी मुफ्त आवजाई कारतों सेथ संसथा तक सेथ संसथा तो रहफर करन आती परसूती देर तालिकें टेबाज वापस कार ओन तक मतलब अम्बुलेंस हो गयरा दिखते जांदी है कोई भी डर नहीं हंदा किसे भी परकार्दा कोई खर्चा नहीं हंदा परसूती तो पहला परसूती तो बाद रोन वालगा ओकड़ा आते एक साल तक दे बिमार शिश्यों नहीं सूलत बहुत ही ज़्यादा सरकार वाला सू मुफ्त इलाज, मुफ्त द्वाइंगा दसमान, मुफ्त जाज, मुफ्त खूंदी सूलत, हर तरां दी फीस्त पूरी शोट, मुफ्त आवजाई कारतों सेथ संस्ता तक, सेथ संस्ता तो रह पर करना ते कार वापस तक, एक्चुल वेचिं जो लोकन पहला इंफोर्मेशन हो कनुनी अपराद है, इंडिया विचे बहुती बड़ा अपराद मनें जन दा है, जी लड़की दा जो लिंगे पहला बच्ची दा जो लिंगे पहला चेक करा ले जावी, इस तो बाद नेक्स पीज भीच जो दा है, सेथी परिवार कल आन मंत्र आला, इदी परिवार्द वि माँ पी एम एम वी आई ला पात्री, बैंक कते साखा दा नाम खाता नंबर आएफ सी, आएफ सी, गर्ब वस्था बारे जानकारी, कोल गर्ब पहले जीवत बच्चे दी संख्या, पिछली पर सूती कित्थे करवाई गी सी, अगर तर दद जबच्चा है, ओदे बारे भी प संबावत मिती, मजूद्धा परसुती कित्थे गर्वाण गे, जीवत बच्चे दा नाम, मेरे बच्चे दा नाम रमनीक और सी, है, जिनम मिती, जिनम दे समय बजन, नड़का जा लड़की, जिनम मरजेस्टर, नंबर, इस सारा कुछ जड़ावाई इसकाड़ देवेची संस्था बरे जानकारी, आंगरमाडी कर्मचारी, एल, जी, डी, कोड, आंगरमाडी नंबर, पेंड, वाड, सारी जी इंफोमेशन है, संस्था जिते बच्चा होया है, डाखना, कोड, शिवल, अस्ताल, जो भी पूरा स्थाइप, सेथ, पोशनात, स्वश्च दिवेश, र नेक्स्ट जो इंफोमेशन आ रही है, वहाँ गर्ब वस्ता दरा नेमत जाज जुरूरी है, एक्सल चे एक कार्ड जेड़ा जिदों को लेडी प्रेगनेंट हो जानती है, उदों जुरूर देता जाना चाहिए है, सरकारवलों, वोदी पहला जिदों इंजेक्शन लागद पर उस टाइम ते बिल्कुल भी कुछ नहीं दता जान दा, यह दता जा रहा है, कार्ड जो जो बच्चे दा ठीका करना होना है, कि केंदे इस कार्ड देवेज कि पंजाब शाब राहीं गर्ब वस्तादी जाज, हाँ जाना, किस तरह किती शी, आइड़ेड वेड़ देस मै पूरी स्टमक साइज भी दस्या गया है, रेजिस्ट्रेशन करवाना चाहिए, पहली ते माई वे जिस सेत केंदर वेच रेजिस्ट्रेशन कराओ, जिने पे तो पहला जाच, रेजिस्ट्रेशन दे बाद काट तो काट तेन वार जिने पे तो पहला जाच जिरूर करवाओ, ब्लाड प्रेशर खून पिशाव हर एक जांच दे समय ब्लाड प्रेशर खून ते पिशाव दे जांच करके जरूरी लिखो पारवाई जरूर लिखो हर एक जांच दे समय अपना पार जरूर चेक करवाओ घरबवस्था वेच काट तो काट नो तो गैरा किलो पारवदना चाहिदाय गरबवस्था द आखरी स्वेमीन ए टैटनस टकस ट्की लगआने चाहिदेय। टेस्नों टॉक्साइड तर टीके दो होने चाहिए दो लगवाने चाहिए पहला टीका गर्भवस्ता दे पुष्टी होनते अते दुज्जा एक मीने दे बात जीकर पिछले तेन साल ना वेचे टीका लगवाया हुए था टीटी दी केवल एकी घुराग द्यों बड़ी इंप हाई वेच कोल मिलाके काट तों काट एक ससी गोलियां खाना जरूरी इन द्यान देत्तियां गीयां गोलियां दी गिंतियती मिती परो ए बड़े इंपर्टन्ट रूल जाएगी ने जो फॉलो करने चाहिए देने एक हाई दी प्रेग्नेल ची लास्ते पेंड प्रकार देख खादबदार थांद सेमन करो जेश वीच फॉर्टिफाइल आट्टा तेल शामिल होए ज्यादा मात्रा वीच पोजन करो आमा हार दा लागपाल एक चो थाई ज्याद आंगलमाडी केंदर तों मिलके पूरक पोशिक हार नेम नाल खाओ पोजन खान तों बाद कुरली जरू करो देन वीच काट तों काट दो बार ब्रस जरूर करो देन वीच काट तों काट दो खंट अराम करो इसको इलावा रात नूं आठ गंटे सों केवल आयोडीन जुकत लून जा आयरन आते आयोडीन जुकत लून ही वर्तो वेरी इंपोर्टन इपन इंफोर्मिशन देन एक्स पेस्द विच्ट स्वेम इंफोर्मिशन आजन दिये कोई सेम ही है कि बच्चे ता नाम आप ता नाम प्रवारद बारे सारा कुछ लिख्या गया है अगेन गर्ब वस्ता दरा निमर जान जरूरी है फिर ओही सारी इंफोर्मिशन देती गही है कि जिने पे तो पहलना रेजिस्ट्रिशन कराओ अपना बीपी पिशाब खून पार टैटनेट उकसाइड देटी के ठीक है इस सारी इंफोर्मिशन जड़िया हो देती गही है तो यह ज़रूर ही फॉलो करने चाहिए आए एनम ली लिए गाए कि उसने जो वी इंफोर्मिशन फिल करनी है अगे आज अंदा है बहुत ही ज़्यादा इंफोर्मिशन है कि जने पे तो पहला पर सुतिस बंदी ओकड़ां किरपा करके सही जवाबते निशान लगाओ हुन वेखो जी यह सारे गलां मेडिकल लाइना एपी एच एक लापेशिया पी आई एच खोन दी कमी जने पेस बंदी ओकड़ पी पी एच सजेरियन उपरेशन जनम जात नुक्स गरपाद जहुर कोई कोई प्रॉब्लम पहला लीख होवे था है उस बारे ज़रिया इंफोमेशन जरूर देनी चाहिए दिया मुर्ली जानकरी किरपा करके सही जो आपते निशान लगाओ तब्दिक शुगर रोग हाई बीपी दमान देल दा रोग जा कोई होर उच्चाई देल फेफडे शाती दब्ब्ल दी जाज करो जने पे तो पहला ओधी पारे लख्यो है कि गरब्दा समा पार किनाए नबस दी गति किनी बीपी अनीमिया पैरा दा सुझना पील जा कोई होर समस्या जदो में ऑपरेशन सारी डिलीवरी ली चाहिदा है गाई तो उदो पहला पुछ देने के गरब्दा समा किनाए पार किनाए पार तो बहुत ही इंपार्टन है नबस दी गति बीपी जदो सेजेरियन जा कोई डिलीवरी हो भी जान दी है तो आँ सब गलना जरूर पुछने जान दी है पेट दी जाज प्रूंदी लंबाई किनी या अल्ट्रा साउंड वगारा तो पता चल जान दा है बनावट गरब्दी स्थिती केड़ है पोस्टीर एंटीरियर है सब कुछ बड़ा ही वदी है सब एल्ट्रा साउंड दी गाला है गरब्दर आंच शिशू दाहिल ना जलना आम जा कट जा मिलकुल नहीं गरब्दर आंच शिशू देल दी तड़कन पीवी जेकर कीती गई है जरूरी जांच केडिन दी हमोगलोबिन जांच शूर ती जांच आच चईवी जांच छिल्फिष ग्रेनिक ल्ट्रासाउंड ग्राफी है ॉलल्ट्रासौन ग्राफी जांच वहर्डवध रान शूंगर जांच बॉत दानच दियन थायर烦 वदी जरूर होनी चाहिए खौन दि श्गर दी होर कोई ते अन७ाल ना 다 चेडियों मैंशिन होनी चाहिए दिए नेक्स्ट आजान दा जेकर्थ हान नू जातों अडिक प्रवार देके से होर व्यक्ति नू खत्रे दे लच्छन दिगाई दें ता गर्ब वती ओरत नू त्रंथ हॉस्पोटल लाके जाओ जातों मी मलब लेबर पेंस बगेरा ताइम त या बर्वस्थ दरान खून वगना पर सूति दरां जान जने पे तो बाध जाला कून सेत लेन्वेच जाल लेच दिकत आते उस दे बना स्रीर स्टी गंबीर कमी स्टी कमी अंबेट या झालreb प्रप्रवलम होगे हा उससे वा शुप्यूटल जरूर जाना चाहिए तय लेड नेरली नाइन्थ मन्थ गर्ब वस्था दरान खून वगना जा लेबर पेंज जने पे तो बाद ठीक है उदों जादा खून वग जावे तो पहुंच जाएदा गर्ब वस्था वे ते परसूती दे एक महीने दे अंदर तेज बुखार मालब जदों लेबर पेंज नेरली नाइन्थ मन्थ मन्थ में तो बहुती तेज बखार हो जावे तो उदों में हॉस्पिटल लेके जरूर जाना चाहिएदा है दोरा पेना तुंदला दिखाई देना शेर दर्द उल्टी पूरे शेर वेचे श्रीर वेच सोज मतलब श्रीर चे सोज आ जानते वी जड़ावा लेडी नो लेके जाना चाहिएदा है बारा कंटे तो ज्यादा समय तक परसूती दर्द बच्चे दा काटे लना बेबी मुव्मेंट काट जावे ते जा बारा कंटे तो ज्यादा पेन जोन ते रिस्क नहीं लना चाहिएदा सेजेरिय नो ही मूब करना चाहिए परसूती द तर्थ तो बगारी पाणी दी थैलीदा पट जाना, इस तरा मेले नाल हो यास, समेतो पहला है पाणी थैलीदा पटना, मल चैन्ती हफ्ते तो पहला ही पाणी थैलीदा पटना, सेत संस्थावे विखे जनेप जनेपा ज़डा वजीकीन नी बनाऊ, कि दा, आशा एन M V Y अधीन रेजिस्ट्रेशन करवाना जननीस रख्या जोजना अधीन लाव उठाओ हस्पिताल पहला ही नरतार्त रखो जी और जान दी गड़ी दी पहला ही त्यारी रखो जने पे तो बाद हस्पिताल वीच अड़ताली केंटे रहना सुनिश्चित करो बहुत ज्यादा इत इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है दिस इस वन अफ ती बेस्ट पेज कि किस तरह एकदम अगर इमेर्जेंसी हो जावे ते हस्पिताल बारे पहला एड़ी से लिड़र रखो कि केड़ी हॉस्पिताल जाना ही फिर गड़ी कुछ भी उधा पहला नेक्स्ट इंपोर्टन इफोर्मेशन है कार्विच जनेपिदी स्थिती देली त्यारी पहली कालते आजकाल कार्द बीच कोई भी जड़वा हो द्लिवरी ली रडी नींदा पर फिर भी कई लोग एवजे हों देने जड़ी कार्विच जनीपा करना दी त्यार हो जान देन स्रख्यत जनेपिली पर सूती सेथ संस्था विखी जनीपा माहर नर्स पैन जी तो ही करवा काम उके दादा होना चाहिद है हाईजीन और मेंटेन रखन वाला विजे में साफ आत्थोन, साफ जगात, साफ आतावर्न, साफ लेज, साफ नाबी, नाड़ुन बननली साफ नगजा शीशुदली साफ कपडे साफ मालातार, वतवन साफ होना चाहिद है, बलेड वधी होना चाहिद है, नाड़ुन नी बननल वडद तागा वधी होना चाहिद है, अगे एनम पैंजी द्वाराज निपा सुनेशित करो, किसने करना है, पर वारेक देख पालते साहिता प्रवांद जनम दे एक कंटे दे अंदर दोदे चुंगोना शुरू करवाओ या आल काम साथ तो डिफिकुल्ट हुन्द है जनम दे एक कंटे दे अंदर दोदे चुंगोना परवार कले आं च बंदी शला नेक्स्ट नोट की है के जनम दे तुरंत बाद दोदे चुंगोना शुरू करवाणवाली माननू शे मीने ताक शिशुनू दोदे चुंगोनू इच साइताम दिया क्योंकि बाद विच कई बच्चे जड़े और दोदे साक्व गयरा नहीं कार पौंदे सेजेरियन डिलिवरी विच बहुत डिफिकल्ट हो यंदा है कि बच्चे नोट से बढ़े ही कंट दिवेच ही दिद प्योना जनेपे तो बाद देख पाल जनेपे दी मिती जनेपे दी जगा संस्था केड़ी है असेस्टर डिलिवरी सेजेरियन कार विच या भी ये और इस बारे इस तो बाद इन्फोमेशन हो दिया ह्यां समेत है जनेपा समेत थो पहला जनेपा जा गर पात हो या जिकर जनेपा संस्था विचो जाए तो उस तो बाद मा किननें दिनों उठेर है कोई मुश्किल जे कर हां शिशुदा लिंक की है मंदाई कोड़ी है वजन की है किलोग्राम किने ग्राम किने शिशुद जर्म ते तरंतबाद रोया है के नहीं बड़ी बड़ी इंपॉर्टन इंफोर्मिशन है जटों आस्पिटल तो उंटे स्टार्जन दाय तो सब तो पहला जड़ा डॉक्टर ऑले सजेरियन डिलिवरी दे विच तो बिलकुल भी ने विटामन के दा ठीका उत्त डॉक्टर जबगारानू पता उन्दाय के लग्गाय के ने जने पेत बास शेमी ने तक हार रोज लो तात दी एक गोडी जरूर लवो जरूर लवो जरूर लवो जरूर लवो बहुत ही काटी लेडी से कम कर देगा है तेंगों कर क्यों ना दे सरीर भी तो बहुत वीकने साजन दी है और सारी जड़ी इंफ्रमेशन ने बड़ी जरूरी है अपनी केर जो की लेडी से नहीं कर पूंद है करने चाहिए जिने पर बाद मादी जाच कोई आंकर नीमिया नबस दी गती लब खून दी कमीतनी होगी नबस दी गती कितना चल दी पर यह खून दा दोरा कितना चल दा पर यह ताप मान के में शाती नरम मा सकते है निपन बच्चे दानी विच दरद पीवी खून दा वगणा ज्यादा किया मैं लौकिया बदबुदर मुष्क एप्टी चुग में तियर प्रिवार कल्यान सला परिशानी जरह पर चिशु दा वजन दो किलोग्राम तो काटों ते एनम तो दोद चुंग और अधिक कंगारू केरस ब बड़ी बड़ी प्रोब्म हो दिये बच्चे लिए प्रवार दिली इस करके इस बंदी बहुत ही जधा ख्याल रखना पेंदा है जने पे तो बास शिशु दी देख पाए उदा पार किनना एक दिन वीच तिन दिन वीच सात दिन वीच शेफ दिन सारा ही रिकॉर्ड रखन पेंदे गती बिदी कितना दिये चंगी है जा सुस्त दुद्द चुंगता आम आके परिशानी वीच चे सारी निकी निकी गल्ला दा बहुत ही त्यान रखना पेंदा है साधी गती प्रतीमेंट किन्यों चाहिए शाती दा तसना तापमान पीलिया ते नभी नाल दी स्थती मलब बच्चे दा जो नाडू है उक्के में दा काम कर रहे हैं मलब ओ सुक्का है जहाले भी गिल्ला है ओ भी बहुत बड़ा एक जिम्मेवारी हों दी है मा बाब दी नवजा शिशु दी देख पाल की करना है जो बच्चा बिल्कुल है जी नियू बहुरन है उन्हों शिश केवल मादा दुद्धी पिलावना है पहले अड़ता लिकेंटे ताक शिशु नू नाओ नाल नू सुक्का ही रखो शिशु नू बिमार लोका तो दूर रखो जेकर पाटा आई किलोग्राम तो काटा है ता उस दी वदेरे देख पाल करो खत्रे दे लच्चन जेकर संपरक करो मादा दोद्धी नापिदा वेमल बत्चा बिल्कुल भी मादा दोद्धी नापिदा वेता हूं बहुत इवर डॉक्टर नो दिखाओ द्वारे पेंदे ने अकदम भी होश हो जान दा है बहुत रोंदा है शेट साधी गती है 60 प्रती मिट तो जादा है तो आमी बहुत बढ़ी प्रॉब्लम है एस बारे भी बहुत ज़्यादा त्या रखना पेंदा है साल एंदे समय शाती दा तसना शा सेल्सिस ना उस तो जावावना शून ते गर्म लगना ते अगर सैंती फंट पांच दो काट भी है ता में बहुत बढ़ी प्रॉब्लम हों दिया केवल उसकौन ते हिल जुल करना जैं बिल्कुल हिल जुल ना करना ये भी बढ़ी बढ़ी प्रॉब्लम है गिए कि अगर ब सब्सक्राइब भी बच्चा हिल दानी है शेफ त्यां बाद बच्चे दी ग्रह पेटती जांज कार्ज दो आ जान दा है उस्थों की कंडिशन जुन दिया ने कि बच्चा बिमार पूरे मंस्दी रिकॉर्डिंग के अगर दो दिचंग आना जारी रखों एक वार खाना दो तिन चमच हार रोज दो तिन वार खाना अज एक दो वार नाश्ता म एक समय वीच अध्यक अद्धा कब दिन वीच दो तिन वार एक दो वार नाश्ता माग्र एक समय में जाए स विकासी वीकाश वैस Cinderella दात्टी दात्टीर दात्टी दात्टी तक उपरी हारी आहार दी शला तीजी मीने विजटा बिलकुल नी देती जान दी थे फेट वुक्त को थे मैं कि बच्चे दे लालन पालन दी शला हमेशान लिए बच्चा मेशा वदी केयर करना परवार निजोजन दी शला ओंस देता गया है आरन फॉलिक एसर दा कोल देता गया है इत्थ एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्मिशन है विटामिन ए नौमे मीन्दे में ची देता जाना चाहिए है नलके मेरी बीबी नेक्स्ट बथ दिखता जारे का हूँ तो करें को दस्त कॉल लुच को आप ये ता सुचे omdat को असे बहुता है सो नर्सट आरन तो कि firm and जिंपॉर्टेंट इंपॉर्मिशन है विटान एजर से अलाज। कि एकार्ड बिल्कुली न्यू है गाए मलब पहला है में देकार्ड नहीं से मिल दे इस वर 2002 एकार्ड देड़े करंट काड़ने हो बहुत ही वजी है खान आप कौन आते खिलाओं तो पहला आप खाने तो बाद बच्चे दा माल साफ करन तो बाद आपने दोना थनों साब बन सुनिश्चित करो कि पीम दा पानी साफ हो वे याथ उसनों साफ टक्यों पाणड बच रख्या गया हो है सुनिश्चित करो कि बच्चे दा वातवरन साफ रह वी याथ बच्चे दे हाथ अक्सुर्त वह रहो क्योंके ज़ों बच्चा फट दा एए खेड दाये चीजनों जड़ियां उन्हों प्राब्लम्स हो जान्देगानें हमेशा सचाल्यादी बर्ते करों खुल्ले विच पखाना ना करों बच्च्यादी मालदा चरक्यत निप्टारा करों ओरेस दा पैकट एक लीटर पीन दे साफ पाणी विच चेंगीतना को लो दस्त शुरू उन्दे अते हरीक दस्त तों बाद ओरेस था कोल जरूर पिलाओ जिंक दी गोली एक चम्मच पीन दे पाणी जमादे दोद विच कोल के चोदां दिना तक द्यो दस्त धरान अते दस्त बाद बच्चे नू मादर दोद अते उपरी आहार देना जरूरी रखो निमोनीयादी रोग ठांगर बच्चे नू निमोनीयाँ जन्दा है तो उप्ध जरू किन करना है सर्दियां मेच बच्चयानू उन्नी कपड़े पहनावा ते जिमीन ते नंगे पैर नाचल दन्दो नवजात दे सदीर नू कदे नंगा न शट्टो लच्चन के नंगे निमोनीया ते बच्चयानू निमोनीया उगे खांची दा बदना तेजी नाल चाल नाचल शाल इंदे समयशा दिदा अंदर तसना बुखार वनाँ साधी गतिनू गिनन नाल निमोनीया दी पैचान किती जा सकती है कि दो मार्च बंजाब तो चाली बंच तो जाई अथा साधी कथ दस्ते निमौोनिया थे लक्षन देख देझे तुरंत आश्ना हसे नहीं न समपर्क करो इस बुक विच बहुत ही ज़दा इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन देती है नेक्स्ट आंदा है शिशुनों दुद्ध चुंगाना उज़े खेड़ना आते गलना करना उज़े विकास विच आईकुन दा है आते उज़े सरीर आते बुद्धी दा विकास करता है जन्वदे सम दा तवन्त अंतर पूरी तरह विक्सत नहीं होंदा इसलिए केवल मादा दुद्धी पचा सकता है जेकर कदे बच्चा इसलिए रोंदा है क्योंके उसनों उस दी त्वाड़ी गोदी दी गरमार दी जरूरत है अपने नवजाची शुनों आपने श्रीर नाल चिपका के र लाओ नेक्स्ट जनम दे तुरंत बाद एक कंटे दे अंदर बच्चे नू आपना दुद्ध पिलाओ अजेहा करनाल तो हाड़ा बच्चा तो हाड़ा दुद्धी ही पीवेगा अथे उस दा तो हाड़े नाल लगावी बतेगा एक कंटे दे अंदर कंपल्सण आदो प्यों दे अगर बच्चे पिवेगा अविसली अटैच मेंट जो बच्चे दी माध नाल भी जड़ा थे घाला बदेगी देनू वेजा रात बच्चे नू उस दी जरूरत अन्सार अपना दुद्धी पिलाओ बार बार दुद्ध पिलाओन नाल माधी दुद्धी मात्रा विच भी वाद्धा अन्दा है बच्चे नूँ पाणी ना दो, शैद ना दो, दुद्ध दी बोतल भी ना दो, ते कोल्डी विच कोई विया हार ना दो अगर बच्चा दुद्ध माधा पीन दा है तो बेस्ट है कि उसनू माधा दुद्ध ही दता जाओ माधे दुद्ध विच पाणी अथे पौशिक तत्ता तत्ती मातरा पूरियन दिया इसली पहले शेमी ने दोरान चर्फ माधा ही दुद्ध प्याओ उसनू खान अथे पीन देले कोई हो उर्पदार्थ ना हीते होते चंगाओ बिमारी दरान ही आपने शेमी ने दे तो शोटे बच्चे ने केवल आपना दुद्ध देओ थोडी जोडी मात्रा पूरिये जुरूर दो मा दा दूद बच्ची दे माग दा जो है विकास करदा है बच्ची दा आईक्यू लेबल जड़ो मा दे दूद दे नारी ड्वेल्पन दा है बुड़ किसी चीज माग नहीं हुंदा तुद चूंगां से बंदी समस्याल ले आंगन वाड़ी पैंजी आशा जैनन पैंजी तो स बच्चा दूद नहीं नहीं पींदा तुद लालो थैंक्यू पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक्स अलोट